हलो नमस्कार बच्चों आज हम लोग बात कर रहें महारास्स की काउंसलिंग के रिगार्डिंग मैंने भी इससे पहले भी आपको दो-तीन वीडियो बनाए थे और उसके अंदर मैंने महारास की काउंसलिंग के रिकार्डिंग बात की थी लेकिन पहले जो डेट थी महारास की काउंसलिंग की वो डेट आप पोस्पोन कर दी गई है या फिर आप ये बोलीजे कि जो ओनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट थी वो डेट एक्स्टेंड कर दी गई है ठीक है तो इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले है कि डेट एक्स्टेंड कब तक की गई है और कब से कब तक एक्स्टेंड की गई है आप पीमेंट कब कर सकते है और जो भी आपके डोकिमेंट की रिक्वाइरमेंट अब वो किस तरीके से होगी ठीक है तो चलिए बात करते हैं वीडियो को लास्ट तक देखे अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को शेर कीजेगा यहाँ पर पहले आपकी जो डेट थी डेटेट 13.01.2022 एज पर नोटिस नमबर 07 तो यह जो डेट आपके यह क्या कर दी गई है इस डेट को पॉस्पॉंड कर दिया गए आपका ठीक है अब extended online registration जितने भी courses है उन सब के लिए जो इसकी registration date अब एक्स्टेंड कर दी गई है 13 से extend करके उसको 17 कर दिया गया है 17.05 पीम तक आपकी registration online registration की date रहने वाली है payment of registration fees through online payment gateway for these courses ये भी 13 से लेके 17 तक लेकिन ये आपके 12 बजे तक रात में 12 बजे तक कर दिया गया इस time को uploading of colored scanned copy in PDF of original requisite documents phase first, phase second and phase third on portal as per the list इससे पहले मैंने वीडियोस बनाए हुए है उन वीडियोस को आप जाके देखिएगा जो भी अगर आपकी क्योरी है वो वहाँ पे जाके soul हो जाएगी जितने भी documents related आपको कोई दिक्कत है वो वहाँ पे soul हो जाएगी तो ये भी date 13 से 17 11 59 पीम तक कर दी गई तो ये उन बच्चों के लिए गुणनी हो जाए जो किसी भी reason की वज़े से यहाँ पे registration नहीं कर पाये थे पहले 5th of January इसकी last date थी लेकिन इस date को extend करके 17th of January कर दिया गया अब ये confirm है यहाँ पे कि जो आपका result होगा वो दिले हो गया एक तरीके से यह माल लीजे यानि counseling अगर डिले हो रही है तो आपका जो admission process है वो सब कुछ भी डिले हो रहा है ठीक है अगर वीडियो सच में आपक लाइक कीजिगा चैनल को subscribe कीजिगा और वीडियो को share कीजिगा आपकी अगर कोई भी counseling के regarding problem है comment box में जरूर लिख के बताएगा thank you मिलते है next video में